जो चक्कर आते हैं, इनको चक्कर आना, वॉमिटिंग सेंसेशन होना, उसका रीज़न क्या है? मैं ज़्यादा रीज़न पे बात नहीं करूँगी, हम ट्रीटमेंट पे ज़्यादा काम करेंगे, उसका ट्रीटमेंट घर पे बैठे कैसे किया जा सकता है। पर उससे पहले मैं बताती हूँ कि आपको जिनको चक्कर आते हैं उनका क्या होता है कि जो यहाँ पे ऑक्सीपुटल मसल्स होती हैं, बिल्कुल सिर के नीचे जब सर्वाइकल इश्यूज, जो सर्वाइकल स्टार्ट होता है, हमारा सर्वाइकल वर्टिब्रल स्टार्ट होते हैं, उसमें से एक हमारी वर्टिन होता है, ऑक्सीपुटल मसल्स होती हैं। ऑक्सीपुटल मसल्स जब टाइट हो जाती हैं, जब वो टाइट होंगी तो उससे हमारी जो बैक नेक की मसल्स है टाइट होंगी। It could become the reason for the headache और फॉर द वर्टिन। वर्टिन उसको कहा जाता है वर्टिगो, जिसमें हमारे को चक्कर आते हैं, ठीक है, माइग्रेन होता है और भी कई वॉमिटिंग सेंसेशंस रहती हैं, सिर भारी रहना, जॉ में पेन आ जाना, उसका इलाज घर पे बैठे किया कैसे जा सकता है और उसका रीज़न क्या है। रीज़न सिर्फ मसल्स का टाइटनेस और स्पाइन की मिसअलाइनमेंट होना। अब ये हमारे पास पेशेंट आए हैं हमारे पास, आपका नाम क्या है सर?
श्रीनिवास।
श्रीनिवास जी। श्रीनिवास जी तीन साल से इस पोजीशन पे लेटे नहीं हैं। आज हमने इनका थोड़ा बहुत ट्रीटमेंट किया है, कुछ आपको हेल्प करने के लिए हम इनका दोबारा से आपको बता रहे हैं। आज इनका सेकंड सेशन है, फर्स्ट सेशन में इनका ट्रीटमेंट हुआ था, आज फर्स्ट सेशन सेकंड सेशन में हम बता रहे हैं कि इसका कैसे इलाज किया जा सकता है। ये अपने आप से आपको बता सकते हैं कि आज ये तीन सालों से ऐसे सीधे नहीं लेटे थे, जस्ट बिकॉज इनको चक्कर आते हैं, ये साइड वाइज ही लेट पाते थे, ठीक है। उसके लिए हमने इनके साथ क्या ट्रीटमेंट किया और किससे ये ठीक हुए हैं उसका हम बताएंगे। ये जो ये मसल्स होती हैं साइड नेक वाइन, हम इस तरह फेस करेंगे आप। सर आपको चक्कर तो नहीं आ रहे इससे? ठीक है आप, ठीक है। ये जो मसल्स होती हैं ये ये काफ़ी टाइट हो जाती हैं, इसको रिलीज़ करना है अच्छे से। दो फिंगर्स लेंगे और इस तरह इस तरह इसके साथ चलाएंगे। आप इसके साथ ऑयल ले सकते हो, क्रीम ले सकते हो, कोई भी चीज़ ले सकते हो आप। ऐसे लेके इस तरह रिलीज़ करेंगे आप। आप जब रिलीज़ करेंगे, ये करते हुए भी पेशेंट को चक्कर आ सकते हैं। आप जो आपके घर के मेंबर्स हैं उनको चक्कर आ सकते हैं, तो आपने उनको बीच बीच में पूछते रहना कि क्या आप ठीक हो। जब भी आपको चक्कर आए, एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी चक्कर आए आपने आंखें बंद नहीं करनी है। जहाँ पर आप हैं वहाँ पर बैठ जाओ या लेट जाओ या किसी का हाथ पकड़ लो और अपनी आंखें स्टेबलाइज करनी है। बेशक आप अपने हाथ को एक बार देखते रहें देखते रहें जब तक चक्कर स्टेबल नहीं हो जाते। जब आपको चक्कर आने थोड़े रुक जाएंगे तब आप आराम से बैठना। कभी भी चक्कर आने पे आप आंखें बंद नहीं करोगे, आंखें बंद करोगे तो आपके चक्कर बढ़ेंगे और आपको वॉमिटिंग सेंसेशन और ज़्यादा फील होगी, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, जब ये भी करते हुए अपने पेशेंट को हमेशा कहना है कि आंखें खोल के रखेंगे, ठीक है। अब आप ये सब यहाँ पे इस तरह रिलीज़ करेंगे। रिलीज़ करते हुए ये रिलीज़ करने के बाद आइस क्यूब लेना है। इस जगह पे आपने आइसिंग भी करनी है। आइस क्यूब को डायरेक्ट इस जगह पे चलाना है, ठीक है। आइसिंग को भी इस इस जगह पे आपने मूवमेंट देनी है, यही एरिया होगा। ऐसे ही आप फिर उसके बाद दूसरी साइड टर्न करा के पेशेंट को इस साइड टर्न करा के ये वाली साइड की भी मसल को इसी तरह रिलीज़ करना है, ठीक है। इसको रिलीज़ करने के बाद सीधा देखेंगे, आप ठीक हो? ठीक है, आप चक्कर तो नहीं आ रहा है?
नहीं।
ठीक है। अभी इसके बाद ये जो पीछे आप फोकस करेंगे, ये जो मसल है इस पे आपको इस तरह ये टिप्स को ऐसे रखकर होल्ड करना है। आप अपना सिर छोड़ दें बिल्कुल। ये मसल्स काफ़ी टाइट होती है, इसको पकड़कर छोड़ना है। कीप ब्रीदिंग, लंबे सांस लेंगे, इसको दबाकर होल्ड करके रखना है आपको ढीले हाथ से, और ये मूवमेंट देनी है हल्के हाथ से बिल्कुल। इसको होल्ड करके रखेंगे, पेशेंट अपना फेस रोटेट करेगा। आप पहले इस साइड देखेंगे, लेफ्ट साइड देखें आप, आंखों से नहीं देखना, गर्दन हिलानी है। फिर सीधा करेंगे अपने आप को, वेरी गुड। फिर से हम करेंगे, वेरी गुड। सेंट्रलाइज करेंगे सिर्फ बिल्कुल, ठीक है। अब फिर से करेंगे इस तरह, आपने दस बार करना है। ये करते हुए भी आपको चक्कर आ सकते हैं, पर आपको चिंता नहीं करनी है। सीधा देखेंगे आप, ज़रूरी नहीं है आए, ज़रूरी नहीं है आए, पर आ सकते हैं। तो उसका प्रिकॉशन आपको क्या करना है, जहाँ पे चक्कर आ रहे हैं वहीं पे आपने रिलैक्स कर देना है और वहीं पे अपने आप को स्टेबलाइज कर देना है। एज मैंने आपको बताया कि एक जगह पर कंटिन्यू देखते रहना है और चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है, ठीक है। और अब एक स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज मैं आपको बता रही हूँ कि आपको क्या करना है। जब हमारा कोर वीक होता है ना, तभी हमारी नेक की जो मसल्स हैं वो टाइट होनी शुरू हो जाती है। वन ऑफ द रीज़न, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि this is the only reason हमारा नेक को रिलीज भी टाइट होना, ठीक है। उसको रिलीज़ करके हमने एक एक्सरसाइज ये भी करनी है, अपने कोर को स्ट्रेंथन करना है। किस तरह करना है, दोनों नीज बेंड करेंगे। और भी मल्टीपल रीजंस होते हैं, पर what I see in him is one of the this reason. इसके अलावा और भी कई रीजंस होते हैं, उसके लिए आपको हमारे को कांटेक्ट करना ही पड़ेगा, ठीक है। जो इन चीज़ों से नहीं आराम आ रहा तो उसके अलावा हम जो और टिप्स दे सकते हैं वो आपको हमारे पास आना होगा। तो हमारे पास आने के लिए karnalplus को कांटेक्ट करना होगा। पहले हम एक्सरसाइज देखते हैं कैसे करना है। इसको इस एंगल पे रखना है, एक एक करके लात उठानी है, अब दूसरी उठानी है, इसको होल्ड करेंगे, दस सेकेंड दस सेकेंड के लिए होल्ड करके इसका जो पूरा जोर है इस जगह पे पड़ेगा और नेक को आप बिल्कुल फ्री रखेंगे। नेक को टाइट नहीं करना है, नेक को ऊपर लिफ्ट नहीं करना है, इस जगह पे आपका प्रॉपर प्रेशर आएगा, ठीक है। कईयों की शिवरिंग भी होगी, शिवरिंग मतलब कांपेंगी भी लाते हैं, आपको चिंता नहीं करनी है, कांपेंगी कोई बात नहीं, आप समझ जाना कि आपकी बिल्कुल सही मसल यूज़ हो रही है। ये वाली और ये वाली लेग्स वगैरह जो हैं वो हल्की सी कांपेंगी, चिंता नहीं करना है। दस सेकेंड होल्ड करके इसको नीचे, और ऐसे आपको पाँच सेट करने हैं दिन में एक बार। इनिशियली एक बार करेंगे, फिर इसको हम इंक्रीज़ कर सकते हैं लेवल इसका, ठीक है। ये बेस्ट एक्सरसाइज है for core, for the patients, ठीक है। फिर मैं आपको बता रही हूँ कि नेक में अगर आपको चक्कर आ रहे हैं नेक की वजह से, तो नेक की मसल्स जो हैं वो टाइट हो जाती हैं, उसको हमने रिलीज़ करना है, आइसिंग करनी है और उसके बाद रात को सोने से पहले हीट पैड करके सोना है, ठीक है। और उसके अलावा हमने कोर को स्ट्रेंथन करना है, किस तरह करना है वो मैंने आपको वीडियो में बता दिया है। इसके अलावा अगर आप कोई भी information related to spine, that is sciatica, numbness, shoulder issues या आपकी लेग्स में कोई इशू आ रहा है, उससे रिलेटेड कोई भी बात करना चाहते हो तो आप karnalplus को कांटेक्ट करेंगे। karnalplus के दिस नंबर पे आपको Whatsapp करना होगा। मेरा क्लिनिक सुभाष नगर न्यू दिल्ली में है और मुझे कांटेक्ट करने के लिए आपको karnalplus को कांटेक्ट करना होगा। I am doctor Kaur और आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं anything related to spine problems. Thank you.